Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, अगर आपका मन कर रहा हो ढाबा या रेस्टोरेंट वाला जो है pulao और shahi paneer खाने का, तो आज मैं आप लोगों के लिए घर पर ये रेसिपी कैसे बनाना है वो बताने वाली हूँ। तो आपको जो है बिल्कुल भी ढाबा या रेस्टोरेंट नहीं जाना पड़ेगा, आप अपनी पूरी फैमिली के साथ घर पे इस रेसिपी को आराम से 40 से 50 मिनट में बना सकते हो। तो चलिए इस रेसिपी को कैसे बनाना है, क्या-क्या यूज़ करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी। आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा और घर पे ट्राई कीजिएगा। उसके बाद ना अपना अनुभव मेरे साथ comment करके comment बॉक्स में ज़रूर Share करिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा पढ़ करके आप लोगों का अनुभव। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like भी ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम जो है shahi paneer बनाने के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक पैन गरम होने के लिए रखा है मैंने। एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड किया है मैंने। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है ना, इसमें डालेंगे हम प्याज। तो मैंने यहाँ पर दो प्याज को पतले पतले स्लाइस में चॉप करके यूज़ किया है। साथ में आप ले लीजिए छः सात लहसुन की कलियाँ, एक टुकड़ा अदरक का और दो हरी मिर्ची। और इसी के साथ इसमें मैंने यूज़ किया है काजू। तो 12 से 15 पीस काजू का मैंने यूज़ किया है और साथ में दो तेज़पत्ता ऐड करिए। सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए ना दो मिनट तक पहले पकाइए। जैसे ही आप देखो प्याज आपकी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है, फिर इसमें डाल दीजिए टमाटर। तो दो टमाटर लिया है मैंने, इसे भी पतले स्लाइस में चॉप किया है। मिक्स करते हुए इसे हमें तीन चार मिनट तक फिर से पका लेना है, जब तक कि आपके टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। जैसे ही आप देखो कुछ इस तरीके से सॉफ्ट हो गया है टमाटर, प्याज भी एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा ना, इसे ग्राइंड करके पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो मसाला हमारा रेडी हो गया है। अब हम जो है राइस पकाने के लिए पानी गर्म होने के लिए रख देते हैं। और उसके बाद जैसे ही आप देखो कि पानी गर्म हो गया है, इसमें राइस को वॉश करके दो तीन बार पानी में डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पर ये ढाई सौ ग्राम राइस लिया हुआ था। साथ में डाल दीजिए इसमें मटर, क्योंकि मटर कच्ची है तो राइस के साथ में मटर भी बॉईल हो जाएगी। साथ में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालिए ताकि आपका pulao जो है ना एकदम खिला खिला बने। और इसी के साथ इसमें एक चम्मच भर करके नमक ऐड कर देते हैं। मिक्स करिए और इसे आठ से दस मिनट तक गैस के मीडियम फ्लेम पे पकाइए। जैसे ही आप देखो कि आपका जो पानी था ना वो गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा जब आपका राइस पकेगा और राइस की जो साइज़ है वो बड़ी हो जाएगी। उसके बाद कलछी से उठा करके चेक कर लीजिए। जैसे ही अपने उंगलियों से प्रेस करोगे ना एकदम राइस मैश हो जाएगा, मतलब बढ़िया से पक चुका है। अब इसे पानी से छान करके हमें बाहर निकाल लेना है और किसी बड़े बर्तन में फैला करके रख दीजिए ताकि ये ठंडा हो जाए। जब तक हमारा राइस ठंडा हो रहा है हम जो है सब्जी बना लेते हैं।
तो उसी पैन को मैंने वापस रखा है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच घी। मैंने यहाँ पर ये गाय का घी लिया, इसीलिए येलो कलर दिख रहा है घी का। घी को अच्छी तरह से पिघलने तक आप इंतज़ार कीजिए और उसके बाद इसमें हम सबसे पहले पनीर फ्राई कर लेते हैं। वैसे पनीर फ्राई करना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन शाही पनीर में ना मुझे पनीर फ्राई करके यूज़ करने से ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो मैं यहाँ पर ब्राउन कलर आने तक पनीर को अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। आप जैसा पसंद करते हो उस हिसाब से फ्राई करिएगा, लाइट या डार्क या फिर बिना फ्राई किए यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे ही पनीर मेरी ये ब्राउन कलर आ चुका है, बढ़िया सा क्रिस्पी दिखने लगी है पनीर, इसे पलट करके एक बार दूसरी तरफ भी हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ और उसके बाद इसे निकाल करके मैं बाहर रख लेती हूँ। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर दिख रहा है ना, ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम जो है ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे। तो आधा चम्मच जीरा ऐड करिए। जीरा जैसे ही क्रैश हो जाता है दो तेज़पत्ता ऐड कर दीजिए। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और साथ में एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है मैंने। इसी के साथ जो है एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। सब्जी जितना आप स्पाइसी बनाना चाह रहे हैं ना उस हिसाब से। और उसके बाद एक चम्मच यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। इसी के साथ इसमें हम ऐड करेंगे आठ दस पीस काजू के। मिक्स करिए सभी चीज़ों को। जैसे ही मसाले से सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगती है, इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज टमाटर का जो हमने पेस्ट बना करके रखा था उसे। पेस्ट ऐड करने के बाद मिक्स करिए और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे ही हमें ग्रेवी तैयार करना है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। धीमी धीमी आंच में जब आप ग्रेवी तैयार करेंगे तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ग्रेवी का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पानी यूज़ किया है क्योंकि ग्राइंडिंग जार में काफ़ी सारा पेस्ट लगा हुआ था तो उसे मैंने वॉश करके यूज़ किया है। साथ में आप अपने स्वाद के अनुसार नमक यूज़ करिएगा, मैंने एक चम्मच यूज़ कर दिया है। अब इसे जो है मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद हमें इसे पकाना है। तो आप चाहें तो ऐसे ही खुले में भी मिक्स करते हुए पका सकते हैं या फिर ढक कर के पकाइए। ढक कर के पकाने से जो है ना मसाले की खुशबू बाहर नहीं जाती है तो ग्रेवी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने इसे ढक करके आठ मिनट के लिए छोड़ा है। बीच में आप एक दो बार मसाले को मिक्स कर दीजिएगा। तो ये देखिए जैसे मैंने कैप उठाया है ऑयल काफ़ी अलग-अलग दिखने लगा है। एक बार फिर से मिक्स कर देते हैं। बहुत ही प्यारे से जो है ग्रेवी का कलर दिख रहा है। अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो मैंने यहाँ पर ये हाफ कप पानी यूज़ किया है। साथ में पनीर ऐड कर दीजिए और मिक्स कर देंगे। पनीर डालने के बाद हमें थोड़ा सा पकाना है क्योंकि मैंने पनीर को फ्राई करके यूज़ किया है। तो इसे पाँच मिनट पकाएंगे, इसलिए पानी का यूज़ मैंने किया है। थोड़ा सा शाही पनीर मसाला यूज़ कर दीजिए और इसी के साथ थोड़ा सा हरा धनिया का छिड़काव करेंगे, मिक्स करेंगे और इसे ढक करके लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए फिर से छोड़ देते हैं।
पाँच मिनट के बाद जैसे ही मैंने कैप उठाया है तो हमारी ये जो है शाही पनीर बन करके एकदम तैयार हो चुकी है। बहुत ही गाढ़ी और काफ़ी टेस्टी ग्रेवी हमारी ये बनी हुई है। तो इसे साइड में रख देते हैं और पुलाव की तरफ चलते हैं। तो पुलाव हमारा एकदम बढ़िया से ठंडा हो चुका है, इसे हमें तड़का देना है। तो एक फ्राई पैन गरम होने के लिए रखिए और इसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे। जैसे ही आप देखो घी अच्छी तरह से पिघल चुका है, इसमें डालिए एक चम्मच जीरा। जीरा के साथ में हम इसमें ऐड कर देते हैं दो बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची। मैंने इसे क्रश करके यूज़ किया है। और इसी के साथ इसमें डालिए दो तेज पत्ता। साथ में मैंने लिया यहाँ पर दस बारह पीस काजू के। और इसी के साथ इसमें मैं जो है पहले मिक्स कर देती हूँ ताकि जले नहीं। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे काली मिर्च और लौंग। तो चार पाँच पीस आप लौंग ले लीजिए और काली मिर्च। गैस का फ्लेम ऑफ करके मिक्स कर दीजिए और आपका ये तड़का तैयार हो चुका है। बॉयल किया हुआ पुलाव ले लीजिए और उसमें तड़के को गरम-गरम उठा करके डाल दीजिए। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और आपका खिला खिला पुलाव बन करके तैयार हो चुका है। किसी भी ढाबा या रेस्टोरेंट में जब भी पुलाव बनाया जाता है तो इसी तरीके से बनाते हैं, इसीलिए उनका पुलाव काफ़ी खिला खिला रहता है। उम्मीद करती हूँ कि आप भी इस तरीके से अपने घर पे बना के ट्राई ज़रूर करेंगे। pulao और शाही पनीर जब आप मिक्स करके खाओगे ना, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपना अनुभव प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.